So hello my dear friends, my dear students, once again welcome all of you. आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। और लास्ट लेक्चर में हम लोग जो डिस्कशन कर रहे थे क्लास ट्वेल्थ का, हमारा Flamingo बुक का चैप्टर नंबर थ्री हम लोग डिस्कस कर रहे थे, जहां पर Deep Water से रिगार्डिंग हम लोगों ने एक चैप्टर पढ़ा था। हमारे चैप्टर का नाम था यहाँ पर Deep Water। और Deep Water में हमने देखा कि किस तरीके से कोई भी इंसान अपने डर को किस तरीके से फेस करता है, उसे किस तरीके से एलिब्रेट करता है, कैसे उसकी व्याख्या करता है, इस बारे में हम लोगों का डिस्कशन चल रहा था। तो बहुत ही एक अच्छे सरप्राइजिंग नोट पे आ, हम लोगों का चैप्टर जो है उसने एक ब्रेक लिया था। मिड ब्रेक जो था एक बहुत अच्छे एक पॉजिटिव नोट पे आया था हमारा, कि अब यहाँ पर जो है जब वो थर्ड टाइम ड्राउनिंग शुरू करता है, जब वो तीसरी बार डूबने लगता है, नीचे की ओर जाने लगता है, अपनी फिर से एक यात्रा शुरू करता है, तो इस बार वो घबराया हुआ नहीं है, इस बार उसको कोई डर नहीं है, वो अपने भाग्य को, अपनी डेस्टिनी को एक्सेप्ट कर चुका है, उसे स्वीकार कर चुका है कि दिस इज द टाइम, अब समय है कि मृत्यु को स्वीकार कर लेना चाहिए पूरी तरीके से। और इस तरीके से हम देखते हैं कि वो बेहोश होने लगता है, कोई स्ट्रेटेजी नहीं बनाता इस बार, किसी भी प्रकार से अपने आप को बचाने का आगे और कोई प्रयास नहीं करना चाहता, और बस वो उस चीज़ को वैसे छोड़ देना चाहता है कि बस ठीक है, बहुत कर ली कोशिश, बहुत स्ट्रेटेजी बना ली, अब वापस नीचे जाऊं, जंप करूं, ऊपर आऊं, फ्लैट सरफेस पे तैरूं, हाथ पैर चलाऊं, पूल के किनारे तक पहुंच जाऊं और किनारे पर पहुंचकर अपनी जान बचा लूं। इस तरह की स्ट्रेटेजीज से अब वो पूरी तरीके से थक चुका है, एग्जॉस्ट हो चुका है और अपने आप को मृत्यु के हवाले कर चुका है, एक तरीके से हम ये मान सकते हैं। तो देखते हैं कि क्या वो मर जाता है या वो जीवित रहता है, उसका क्या होता है आगे। Let's start from that. The next I remember, और अगली चीज़ जो जहाँ तक मुझे याद था पिछली चीज़ में क्या है कि मैं डूब रहा हूँ, अब बस बहुत ही टेंडर आर्म्स हैं मेरे चारों ओर और सब अच्छा लग रहा है, चारों तरफ शांति है, पीसफुलनेस है, अब मुझे कोई चिंता नहीं है, किसी भी चीज़ की कोई परवाह नहीं है। और बिल्कुल ये जो मौत की बाहें हैं ये बिल्कुल माँ की बाहों की तरह टेंडर लग रही हैं, और इस तरह की वो सोचता है, लेकिन यहाँ वो मरता नहीं है, वो बच जाता है। ठीक है। द नेक्स्ट आई रिमेंबर, अगली चीज़ जो मुझे याद है, I was lying on my stomach beside the pool, यानी कि मुझे पेट के बल उल्टा लेटाया गया था पूल के पास में, वॉमिटिंग, और मैं वहां क्या कर रहा था, उल्टी कर रहा था। द चैप, वो लड़का जिसने उठा करके उसे फेंका था, that threw me in was saying, जिसने मुझे अंदर उस पूल में फेंका था, वो ये कह रहा था, but I was only fooling, लेकिन मैं तो बस केवल मजाक कर रहा था, मैं तो केवल जोक कर रहा था, जोक करने के लिए मैंने बस उठा के फेंक दिया।
समवन सेड, और किसी ने उससे ये कहा, द किड नियरली डाइड, ये लड़का लगभग मर ही चुका था, अगर हम समय पर नहीं आते और इसे बचाते नहीं ना तो ये मर चुका था, ये मृत्यु के बहुत करीब था। बी ऑल राइट नाउ, अब सब ठीक है, let's carry him to the locker room, इसे लॉकर रूम में ले चलते हैं। लॉकर रूम वो जगह होती है जहां पर आप ड्रेस चेंज वगैरह करते हैं, आप अपना कीमती सामान जो है लॉकर्स में रख सकते हैं। तो स्विमिंग पूल्स के आसपास इस तरह के लॉकर रूम्स भी होते हैं। सेवरल आवर्स लेटर, कई घंटों के बाद, आई वॉक्ड होम, मैं पैदल चलकर वहां से घर गया। I was weak and trembling, मैं बहुत ही कमजोर महसूस कर रहा था और कांप रहा था। आई शूक, मैं बिल्कुल हिल गया था, सिहर गया था, ठिठर गया था। एंड क्राइड, और रोया। When I lay on my bed, जब मैं अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था, उन सारी चीज़ों को बार-बार याद करके, सोच के, समझ के, महसूस करके, मुझे बार-बार एक तो सिरहन लग रही थी, बार-बार डर लग रहा था अभी भी, और रो रहा था। I could not eat that night, और उस रात को मैं ठीक से कुछ खा भी नहीं पाया। For days a haunting fear was in my heart, कई दिनों तक एक डरा देने वाला, भयभीत करने वाला डर जो है वो मेरे दिल में बैठा रहा। The slightest exertion upset me, यानी थोड़ी सी भी कोई थकान भरा मैं काम कर लेता था या कोई भी ऐसा काम कर लेता जिससे मुझे थोड़ी सी भी थकान होती तो मैं पूरी तरीके से परेशान या अपसेट हो जाता था। Making me wobbly in the knees and sick in my stomach, यानी घुटनों में जान खत्म हो जाती, ऐसा लगता है कि अब मेरे घुटनों में बिल्कुल जान नहीं है, मैं खड़ा भी नहीं रह पा रहा, बस मैं नील डाउन करके या घुटनों के बल बैठ जाऊं, मेरे घुटने जो हैं वो मेरा शरीर का वजन नहीं उठा पा रहे। कई बार मुझे ऐसा लगता है और कई बार मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पेट में कुछ गड़बड़ हो रही है, जैसे मुझे मेरा जी मचल रहा है या वॉमिट जैसा मन कर रहा है। I never went back to the pool, और मैं फिर कभी उस पूल पर वापस नहीं गया। आई फियर्ड वाटर, और अब मुझे पानी से और ज़्यादा डर लगने लगा था। पहला इंसिडेंट जो उसके फादर के साथ हुआ था, जब वो एक बीच पर गया था और उसके फादर के कंधे पर वो लटका हुआ था और वहाँ से वो गिर गया था और, अ, वाटर स्वेप्ट ओवर हिम, और पानी उसके ऊपर से इतना तेज़ी से निकला कि वो बिल्कुल धंस गया था, गड़ गया था ज़मीन के अंदर। उसके अगेंस्ट, ओवर पावरिंग वाटर के अगेंस्ट, जो बहुत ही महाशक्तिशाली जो पानी का बहाव था, जो लहर थी, उसके अगेंस्ट वो कुछ नहीं कर पा रहा था। पहला डर वो, उस डर से निकलने के लिए वो इस पूल पर गया और यहाँ जाकर के उसने अपने डर को निकालने की कोशिश की, लेकिन एक ऐसी घटना वहां पर हुई जिसकी वजह से वो डर जो था वो और ज्यादा गहरा हो गया। अभी वो डर खत्म नहीं हुआ है। I avoided it whenever I could, और पानी में जाने से मैं अवॉइड करता था, बचता था जब भी मैं बच सकता था, यानी पानी से दूरी ही बनाकर रखता था।
मतलब ये देख लो कि ये कंडीशन हो गई थी, वो भूल भुलैया वाला राजपाल यादव था ना कि अक्षय कुमार बोलता पानी और वो उछलता, इधर से कहता पानी, वापस उछलो। तो ये कंडीशन इस भाई की भी हो गई थी कि पानी के नाम से ही डर लगने लगा कि पानी के आसपास नहीं जाना है। अ फ्यू इयर्स लेटर, कुछ सालों के बाद, when I came to know the waters of the Cascades, यानी उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी भाग में एक स्थित एक, अ, मुख्य पर्वत श्रृंखला है जिसका नाम है कैस्केडिस। तो वहाँ के जब मैंने पानी के विषय में जाना, वहाँ पर जो, अ, नदी वगैरह है उसके विषय में जब मैंने जाना, I wanted to get into them, मैं उसमें जाना चाहता था, यानी कि उसके आसपास जो जलीय क्षेत्र थे मैं उनमें जाना चाहता था। एंड when ever I did, और जब कभी भी मैंने ऐसा किया, rather I was wading the Teton और बम्पिंग रिवर और bathing in warm lake of the Goat Rocks, the terror that had seized me in the pool would come back. यानी कि जब कभी भी यदि अगर मैं वहाँ पर पानी में अगर, अ, टिटन यानी कि एक छोटी जो बोट होती है वो चलाता, या फिर नदी में कूदने की कोशिश करता, या फिर वार्म लेक गर्म पानी की जो झील है उसमें नहाने का प्रयास करता, ऑफ the got rocks जो गॉट रॉक्स के पास में है, the terror rather I was, यानी यदि मैं ऐसा करता भी, इनमें से कहीं पर भी अगर मैं पानी में जाने का प्रयास करता, तो वह भय, वह डर that had seized me in the pool, जिसने मुझे जमा दिया था, कठोर कर दिया था, बिल्कुल जड़वत कर दिया था उस पूल में, वुड कम बैक, वो वापस आ जाता। तो इसलिए मैं क्या, मेरे पास इतने अवसर थे पानी में आनंद करने के, लेकिन उस डर के वजह से ही मैं कभी पानी में दोबारा गया ही नहीं। It would take possession of me completely, यानी कि वो पूरी तरीके से मेरे पर अधिकार कर लेता, पूरी तरह से मेरे पे हक कर लेता, नियंत्रित कर लेता मुझे पूर्ण रूप से, पूरी तरह से। My legs would become paralysed, मेरे पैर फिर से पैरालाइज्ड यानी लकवाग्रसित हो जाते। Icy horror would grab my heart, और वह जमा देने वाला, भयभीत कर देने वाला जो डर है, वो उस डर ने मेरे दिल को बहुत बुरी तरह से जकड़ रखा था। यानी कि अभी भी मैं उस डर से बाहर नहीं निकला था, मैं उतना ही भयभीत था जितना कि मैं पूल में डूबते वक्त था। यानी कि वो भय और पानी के करीब जाने पर जो भय मुझे महसूस होता था वो दोनों बिल्कुल एक समान थे। यानी कि वहाँ पर ना डूबने वाली सिचुएशन होते हुए भी पुराने डर की वजह से ही मैं दोबारा कभी पानी के आसपास नहीं जा पाया। This handicap stayed with me as the years rolled by. जैसे जैसे वर्ष गुजरते गए, जैसे जैसे साल गुजरते गए, ये हैंडीकैप यानी कि ये अड़चन या ये जो बाधा है ये मेरे साथ ही रही, यानी कि समय के साथ भी ये डर दूर नहीं हुआ। इन कैनोइज यानी हल्की और छोटी नावें जो होती हैं इनको डोंगी कहा जाता है। On main lakes, main lakes में जो, अ, डोंगी चलती हैं, कैनोइज चलती हैं, फिशिंग फॉर लैंडलॉक्ड, जो कि चारों तरफ से भूमि से घिरा हुआ, यानी कि ऐसी जगह जिसको हम तालाब कह सकते हैं क्योंकि चारों तरफ उसके ज़मीन है, ऐसे एंडलेस वाटर नहीं है जैसे कि ओशन या समुद्र में होता है। वहाँ अगर फिशिंग की बात हो, सैल्मन जो एक प्रकार की मछली है या बैस जो एक प्रकार की मछली है, फिशिंग इन न्यू हेमिस्फीयर या न्यू हेमिस्फीयर में ट्रॉट जो एक प्रकार की मछली है, उसका अगर मैं, अ, शिकार करने जाऊं या क्या कहते हैं मछली पकड़ने जाऊं, fishing on the Deschutes and Metolius, तो मिटोलियस या डेस्टिचेस जो जगह का नाम है, यहाँ पर भी अगर मैं फिशिंग करने के लिए जाता जो कि ओरेगॉन के अंदर है, फिशिंग फॉर सैल्मन फिर से एक मछली का नाम, ऑन the Colombia या कोलंबिया में मैं, अ, सैल्मन जो मछली है अगर वो पकड़ने के लिए जाता, at Bumping Lake, Bumping Lake पे, इन the Cascades, Cascades बता दिया उत्तरी अमेरिका के अंदर पर्वत श्रृंखला है, उसके पास में भी अगर मैं कहीं मछलियां पकड़ने जाता। देखो गाइस, इनके वर्ड मीनिंग्स नहीं हो सकते, इन वर्ड्स के मीनिंग इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि ये किसी निश्चित स्थान का नाम है, है ना। तो किसी भी स्थान के नाम का कभी अर्थ नहीं निकलता, स्थान के नाम को हमें स्थान के नाम से ही याद रखना होता है। इस चैप्टर के अकॉर्डिंग ये सारे के सारे नाम याद रखना आप लोगों के लिए ज़रूरी नहीं है। बस आपको यहाँ से ये बात पता चलती है कि फिशिंग करने का उसे शौक था, लेकिन फिशिंग करने के उसके सामने कई सारे अवसर आए जहां पर वो जाना चाहता था, लेकिन उस भय, उस डर के कारण वो कभी भी फिशिंग करने वहां नहीं जा पाया। Cascades wherever I went, जहां कहीं भी मैं गया, the haunting fear of the water followed me, तो डरा देने वाला, भयभीत कर देने वाला जो डर था पानी का, वो पानी का डर मेरे पीछे पीछे चला आता था, यानी मुझे फॉलो कर रहा था, यानी मेरे साथ चल रहा था। It ruined my fishing trips, और मेरी जितनी भी मछलियां पकड़ने के लिए मैंने जितनी भी यात्राएं की है वो सारी की सारी बर्बाद हो गई। Deprived me of the joy of canoeing, और उसने हमेशा मुझे डोंगी चलाने के यानी कैनो, कैनोई चलाने का जो आनंद होता है उससे हमेशा वंचित रखा, उससे हमेशा दूर रखा। बोटिंग या फिर मैं बोट चला सकता था वो भी नहीं कर पाया। एंड स्विमिंग तो खैर क्या ही करेगा, जहां पर जो इंसान एक नाव में बैठ करके पानी में जाने से डर रहा है उसका स्विमिंग का तो क्या ही होगा, आप भी समझ सकते हो। तो स्विमिंग से भी वो पूरी तरह से वंचित रहा। I used every way I knew, मैंने हर वो तरीका आजमाया जो मुझे पता था, जो मैं जानता था, टू ओवरकम दिस फियर, इस डर से बाहर निकलने का। ये बात मुझे यहां पर बहुत अच्छी लगी। हमारे अंदर कोई डर है तो है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, प्रॉब्लम वहां नहीं है। प्रॉब्लम कहां आती है कि हमारे अंदर डर है लेकिन हम उस डर से बाहर निकलने का प्रयास ना करें या उस डर पर जीत हासिल करने का प्रयास ना करें। टेंथ क्लास के चैप्टर में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जहां नेल्सन मंडेला जो हैं वो क्या कहते हैं कि फियर जो है उसकी एक वहाँ पे वो एक डेफिनेशन बताते हैं, ठीक है। और वो क्या बताते हैं कि courage is not absence of fear, courage is triumph over it. यानी कि साहस, वास्तविक साहस की परिभाषा यह है डर के संदर्भ में कि डर का ना होना साहस नहीं है, लेकिन अपने डर पर विजय हासिल करना ही साहस कहलाता है। तो यहाँ पर ये यही प्रयास करना चाह रहा है। आपके और मेरी तरह डिसीजन नहीं लेता ये कि क्या बात है, बोले भाई पानी से डर लगता है, ठीक है दूर रहेंगे, बात खत्म हो गई, आसपास जाना ही क्यों, डर लगता है पता है ना, फैक्ट है, हाँ फैक्ट है साहब, दूर रहो पानी से, उसके आसपास जाना ही नहीं, फालतू दिमाग क्यों लगाना। लेकिन यहाँ इसके साथ ऐसा नहीं है, ये ऐसा नहीं करना चाहता, ये ऐसा नहीं कर रहा। और ऐसा क्यों नहीं करना चाहता या क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि ये कह रहा है आई यूज्ड एवरी वे, मैंने हर तरीका इस्तेमाल किया, I knew, जो भी मैं जानता था, टू ओवरकम, जीतना या नियंत्रित करना, this fear, इस डर को, but it held me firmly in its grip, लेकिन उसने अपनी पकड़ में मुझे बहुत कस के पकड़ रखा था। फाइनली अंततः वन अक्टूबर, एक अक्टूबर के एक दिन में I decided to get an instructor, मैंने एक निर्देशक को ढूँढने का प्रयास किया। हालाँकि इंस्ट्रक्टर को आप यहाँ इंडियन कॉन्टेक्स्ट में कह सकते हैं ट्रेनर, जो स्विमिंग की ट्रेनिंग देते हैं, स्विमिंग करना सिखाते हैं। तो ऐसे ट्रेनर को मैंने ढूँढने का प्रयास किया एंड लर्न टू स्विम, और मैंने तय किया कि मैं तैरना सीखूँगा। I went to a pool and practised five days a week, मैं एक पूल में गया और वहाँ मैं सप्ताह में पाँच दिन अभ्यास करता था, एन आर ईच डे, और पाँचों दिन एक एक घंटा प्रयास करता था। The instructor put a belt around me, उसने मेरी कमर पे एक बेल्ट बाँध दी थी। थोड़ा सा वैसे समझा देता हूँ, उसके बाद ट्रांसलेशन देखते हैं। उसने क्या किया, एक बेल्ट बाँध दी कमर पे, ऊपर लगा दी एक पुली, पुली मतलब रोल जो ऐसे गोल गोल चलता है, ठीक है, उस पर बाँध दी एक रस्सी, रस्सी बाँध करके खुद जो है पूल के कोने पे बैठ गया और उसे कहता तैरो। तो जैसे ही वो तैरता और डूबने लगता तो वो रस्सी ऊपर खींच लेता, जिससे वो पानी में ऊपर आ जाता, डूबता नहीं। और जैसे ही वो थोड़ा ठीक से चलने लगता तो रस्सी लूज कर देता कि अब ये खुद से तैर सके। इतना ही मामला है, ठीक है। तो इंस्ट्रक्टर जो है उसने एक बेल्ट मेरे चारों तरफ बाँध दी और रोप अटैच्ड, और उससे एक रस्सी को जोड़ा गया टू the belt, उस बेल्ट से वेंट थ्रू अ पुली, और ऊपर पूरी एक पुली बनी हुई थी जिससे वो जाता था, that run on an overhead cable, और ऊपर से एक केबल जो है मेरे ओवरहेड से यानी सर के ऊपर से वो निकलती थी, यानी पूल के एक छोर से लेकर दूसरे छोर तक वो जाती थी। और इस तरीके से ही held on the end of the rope, वो रस्सी के दूसरे हिस्से को पकड़ कर रखता था। And we went back and forth, और हम बार बार पूल में वेंट बैक एंड फोर्थ का मतलब क्या है, एक छोर से दूसरे छोर पर जाते थे, दूसरे छोर से वापस तैरकर पहले छोर तक आते थे। बैक एंड फोर्थ वापस आना जाना, अक्रॉस the pool, पूरे पूल को क्रॉस करते हुए, Hour after hour, घंटों के बाद घंटे अभ्यास किया, डे आफ्टर डे एक एक दिन करके अभ्यास किया, सप्ताह के बाद सप्ताह निकलते चले गए, यानी घंटों के बाद घंटे निकलते चले गए, दिन के बाद दिन निकल गए, सप्ताहों के बाद सप्ताह निकल गए। On each trip across the pool, हर बार जब मैं ट्रिप लेता था उस पूल को पूरा क्रॉस करने के लिए, अ बिट ऑफ पैनिक, थोड़ा सा डर जो है, सीज्ड मी, वो मुझे जकड़ लेता था। ईच टाइम द इंस्ट्रक्टर, हर बार जब भी वो इंस्ट्रक्टर था जो प्रशिक्षण देने वाला था, जो ट्रेनर था, relaxed his hold on the rope, जब भी वो रस्सी को ढीला छोड़ता था। एंड I went under, और मैं पानी के अंदर चला जाता था। Some of the old terror, कुछ हिस्सा जो उस पुराने डर का था, रिटर्न, वो लौट आता था। एंड my legs froze, और मेरे पैर जम जाते थे, यानी मैं तैर, जब तक मैं पानी के ऊपर उसने रस्सी पकड़ रही तब तक तो मैं अच्छे से तैर रहा हूं, जैसे ही वो ढीली छोड़ता मैं हल्का सा नीचे जाता और वापस पैर जम जाते, वापस डर लगने लग जाता, वापस हाथ पैर अकड़ जाते कि नहीं तैरा जा रहा। आई बात समझ में? ये सिचुएशन इसके साथ हो रही है। It was three months before the tension began to slack, यानी कि तीन महीने लगे उस समस्या को, उस टेंशन को, तनाव को, जब वो तनाव या वो डर धीरे धीरे कम होना शुरू हुआ। तीन महीने तक अभ्यास करने के बावजूद भी वो डर बना रहा। Then he taught me to put my face under water and exhale, और उसके बाद उसने मुझे सिखाया कि कैसे पानी के नीचे रहकर सांस छोड़ी जाती है और फिर ऊपर आके सांस ली जाती है, फिर नीचे आते हैं सांस छोड़ते हैं, फिर ऊपर आते हैं सांस लेते हैं, फिर नीचे आते हैं सांस छोड़ते हैं। तो कैसे पानी के अंदर सांस छोड़ा जाता है और फिर बाहर आकर सांस लिया जाता है, ये भी उसने मुझे सिखाया। Put my face under water and exhale, अंदर पानी के अंदर मुंह रखकर कैसे सांस छोड़ा जाता है। And to raise my nose and inhale, और कैसे मैं अपनी नाक ऊपर उठा करके सांस ले सकता हूं। I repeated the exercise hundreds of time, मैंने सैकड़ों बार उस अभ्यास को दोहराया। बिट बाय बिट, थोड़ा थोड़ा एक एक टुकड़ा करके। हाथ कैसे चलाना है ये एक टुकड़ा हो गया, पैर कैसे चलाना है ये एक टुकड़ा हो गया, सर की क्या पोजीशन रहेगी ये एक टुकड़ा हो गया, कैसे सांस अंदर आ, आ, पानी के अंदर सर डाल के कैसे सांस छोड़ना है ये एक टुकड़ा हो गया, पानी के बाहर नाक निकाल के कैसे सांस लेना है ये एक टुकड़ा हो गया। इतने सारे छोटे छोटे टुकड़ों का अलग अलग अभ्यास हुआ और अब उन सबको मर्ज करके, मिक्स करके एक स्विमर तैयार किया जा रहा है। ठीक है। I shed part of the panic that seized me, मैंने पूरी तरीके से छोड़ दिया, त्याग दिया उस हिस्से को, उस डर के हिस्से को जो मुझे पूरी तरह से जकड़ लेता था, सीज कर देता था, हाथ पैरों को जाम कर देता था। When my head went under water, जब कभी भी मेरा सर जो है पानी के अंदर जाता था, यानी अब पानी के अंदर तो सर जा रहा है लेकिन मुझे किसी भी तरह का डर ज्यादा महसूस नहीं हो रहा है। Next he held me at the side of the pool and had me kick with my legs. उसके बाद उसने मुझे पूल के एक साइड पर उसने मुझे पकड़ के रखा और उसने मुझे पैर चलाना सिखाया। फॉर वीक्स, कई सप्ताहों तक I did just that, मैं बस केवल वही करता रहा, पैरों की ही प्रैक्टिस करता रहा। जैसे मैंने बताया ना, बिट्स बाय बिट्स थोड़ा थोड़ा करके जोड़ा, तो एक एक एक्सरसाइज अलग अलग करवा रहा है, एक एक पोर्शन को अलग अलग प्रैक्टिस करवा रहा है। At first my legs refuse to work, शुरुआत में मेरे पैर बिल्कुल काम कर ही नहीं रहे थे। बट दे ग्रेजुअली रिलैक्स, लेकिन वो धीरे धीरे रिलैक्स होते चले गए टाइम के साथ। And finally I could command them, और अंत में ऐसी स्थिति हुई कि अब किसी डर के वजह से मेरे पैर जाम नहीं हो रहे थे या किसी अन्य कारण से मेरे पैर अपने आप नहीं चल रहे थे, अब मैं उन पे पूरी तरीके से कमांड कर सकता था। मैं जब जिस तरह से चाहूं अपने पैरों का इस्तेमाल तैरने के लिए कर सकता था, यानी अब वो मेरे पूर्ण रूप से नियंत्रण में थे। दस पीस बाय पीस, इस प्रकार से एक एक टुकड़ा करके ही बिल्ट अ स्विमर, उसने एक स्विमर, एक तैराक का निर्माण किया। And when he had perfected each piece, और उसके बाद जब उसने हर एक हिस्से को परफेक्ट कर दिया, he put them together into a integrated whole, और उसके बाद में उसने सारी अलग-अलग समझाई हुई चीजों को एक साथ जोड़ करके और एक समग्र बना दिया, यानी एक कंप्लीट एक्सरसाइज उसे बना दिया। पहले पार्ट बाय पार्ट एक्सरसाइज थी, अब सारी एक्सरसाइज को मिला करके एक होलसम, एक कंप्लीट एक्सरसाइज को वहां पर बनाया गया। इन अप्रैल ही सेड, और अप्रैल में उन्होंने मुझसे कहा, नाउ यू कैन स्विम, अब आप तैर सकते हो। Dive off and swim the length of the pool, अब एक काम करो, डुबकी लगाओ, कूदो, किसमें, पूल में, और पूरी एक लेंथ जो है, जितना लंबा पूल है उतना तैर करके वापस आओ। Swim the length of the pool, और जाकर के जितनी लंबाई इस पूल की उतना तैर के आओ। क्रॉल स्ट्रोक, और क्रॉल स्ट्रोक जो है एक तरह का तैरने वाला तरीका होता है जिसमें हम आगे की तरफ तैरते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो क्रॉल स्ट्रोक जो है उसमें तैर के आओ। I did, और मैंने वैसा ही किया। द इंस्ट्रक्टर वाज फिनिश्ड, और वो बता चुका था इंस्ट्रक्टर कि अब मेरा काम जो है समाप्त हो चुका है, अब आप तैर सकते हैं, अब आपको तैरना पूरी तरीके से आता है। इस तरीके से उसने मुझे तैरना सिखाया। But I was not finished, लेकिन मैंने भी तैरना सीखा था, लेकिन मेरा काम पूरा नहीं हुआ था। मेरा काम तैरना सीखना थोड़ी था, मुझे तो अपने डर से बाहर निकलना था, और अभी तो मुझे सिर्फ तैरना आया था। क्या मेरे अंदर का डर अभी भी वैसा ही है या मैं अभी उस डर से भी बाहर निकल चुका हूं? तो आई वॉज नॉट फिनिश्ड, मैं अभी पानी के काम से, तैरने के काम से पूर्ण अपना काम नहीं कर पाया था। आई स्टिल वंडर्ड, मैं अभी भी सोच रहा था, if I would be terror stricken, क्या मैं फिर से डर जाऊंगा, घबरा जाऊंगा। When I was alone in the pool, जब मैं पूल में अकेला होऊंगा। I tried it, और मैंने इसे करके देखा कि भाई जब कोई नहीं होगा, मैं अकेला तैर रहा हूंगा, क्या तब भी मुझे डर लगेगा या तब नहीं लगेगा।
I swam the length up and down, यानी कि मैं वहाँ तक जाकर के पूरा और वापस आया। अप एंड डाउन का मतलब वही है, फॉरवर्ड एंड बैक वाला। Tiny vestiges of the old terror would return, छोटे छोटे टुकड़ों में, यानी किसी किसी क्षण में, किसी किसी पल में मुझे लगता था कि वो डर वापस लौट रहा है। But now I could frown, लेकिन अब मैं गुस्से से उसकी तरफ देख करके घृणा का भाव उसको दिखाते हुए, एंड से, और मैं ये कह सकता था टू that terror, उस डर से, अभी अपने डर से बात कर रहा है और क्या कह रहा है, trying to scare me, well here's to you look, यानी कि वो जैसे ही उसको हल्का सा डर लगता और वो कहता अच्छा मुझे डराने की कोशिश कर रहे हो, ये ले ये ले बोल करके फिर से एक बार और तैरने के लिए निकल जाता। फिर हल्का सा डर लगता है, फिर कहता अच्छा अभी भी डराने की कोशिश कर रहा है, चल ठीक है एक बार और, कितनी बार तू जितनी बार कोशिश करेगा उतनी बार तैर के दिखाऊँगा। यानी कि डर को अपने ऊपर भारी हावी नहीं होने दे रहा था वो, और हर तरीके से डर को चैलेंज कर रहा था, अपने डर को चैलेंज कर रहा था। कैसे? मुझे डराने की कोशिश कर रहे हो, ये लो ये तुम्हारे लिए है, लुक देखो, and off I had go for another length of the pool, और ऐसा कह करके मैं फिर से एक बार पूल की जितनी लंबाई है उधर तैरने के लिए चला जाता था। I went on until July, और मैं जुलाई तक ऐसा ही करता रहा। But I was still not satisfied, लेकिन मैं अभी भी संतुष्ट नहीं था। मुझे लगा कि यार पूल में तो कोई भी तैर लेता है, पूल में सीखा, जिस पूल में सीखा उसी पूल में तैर लिए, तो इसमें क्या है, ठीक है। तो उसको ऐसा लगा कि यार ये नहीं होना चाहिए, अपन अपनी जो तैरने की जो कला है, या मुझे अभी भी डर लगेगा या नहीं लगेगा, ये देखने के लिए मुझे एक बार अपने कंफर्ट जोन से, जहाँ मैंने सीखा है, जहाँ का मैं महारथी हो गया हूँ, वहाँ से बाहर जाकर के कोशिश करनी होगी। तो मैं अभी भी संतुष्ट नहीं था। I was not sure, मैं अभी भी निश्चित नहीं था that all the terror had left, कि सारा डर जो है वो जा चुका है। So I went to Lake Wentworth in New Hampshire, इसलिए मैं न्यू हैम्पशायर में जो लेक है वेंटवर्थ, वहाँ मैं चला गया। डाइव्ड ऑफ, वहाँ जाकर के मैंने एक बंदरगाह का एक भाग जो डॉक होता है वहाँ से मैं कूदा, वहाँ से मैंने डाइव लगाई। एट ट्रिगिस आइलैंड, और ट्रिगिस आइलैंड पे, and swam two miles across the lake, और दो मील तक मैं तैरता हुआ चला गया। टू स्टैम्प एक्ट आइलैंड, और कहाँ तक जाके पहुँचा, स्टैम्प एक्ट आइलैंड तक। आई स्वैम द क्रॉल, मैंने क्रॉल आगे की तरफ बढ़ने वाला आ, ब्रेस्ट स्टॉक, ब्रेस्ट स्टॉक मतलब पीछे की तरफ, साइड स्टॉक्स एक एक हाथ, one by one hand, back stroke वापस पीछे की तरह एक बटरफ्लाई की तरह तैरा जाता है। ये तैरने के अलग-अलग तरीकों के नाम हैं, तो इनके आप नाम याद कर सकते हो। Only once did the terror return, केवल एक बार ऐसा हुआ जब वह डर लौट करके वापस आया। When I was in the middle of the lake, जब मैं उस लेक के बीचों बीच था, I put my face under, तो मैंने अपना चेहरा पानी के अंदर डाला और आंखें खोल के देखा कि ये कितना गहरा है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए ना। देखो, जब आपको पहले ही पता है आपको डर लगता है, फिर वहां जाकर के और एक लेक में जाकर के उसके बीच में पहुंच करके ऐसे एक्सपेरिमेंट करते हो, फिर तो डर लगेगा ही सही। पूल में चैलेंज करना अलग बात होती है भैया, दो मील लंबे उसमें लेक में चैलेंज करना अलग बात होती है। Saw nothing but bottomless water, और मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया, ऐसा लगा कि अंतहीन पानी ही पानी है, जहां तक नजर जाए वहां तक पानी है। The old sensation return in miniature, और बहुत कम मात्रा में, बहुत थोड़ा सा मुझे डर वापस से लगा। आई लाफ्ड एंड सेड, और मैं हंसते हुए मैंने कहा, वेल मिस्टर टेरर, खैर श्रीमान डर, what do you think you can do to me, आपको क्या लगता है कि आप मेरा क्या कर सकते हैं। मतलब सीधी सीधी बात कहें तो क्या उखाड़ लेगा, सीधी बात है, है ना। मिस्टर टेरर, आपको क्या लगता है आप मेरा क्या कर लेंगे, आप मेरा क्या बिगाड़ लेंगे। It fled and swam on, और मेरा डर जो है वो भाग गया और मैं आगे अपना तैरना मैंने जारी रखा, मैं आगे और तैरता चला गया। Yet I had residual doubts at my first opportunity, जैसा कि मुझे अभी भी थोड़ा सा डाउट था अपनी इस पहले अवसर पर। आई हरीड वेस्ट, तो मैं जल्दी से वेस्ट की तरफ गया। Went up the Teton to Conrad Meadows, और मैं टिटॉन से कैड्रोट मिडोज तक गया। Up the Conrad Creek trail to Mead Glacier, और कॉनक्रेट ग्रीक ट्रेल जो है, ट्रेल यानी कि पगडंडी वाली जो इलाका होता है जहां पर पर्वतारोही लोग जाते हैं, वहां से मैं मिएड ग्लेशियर तक गया। एंड कैंप्ड, और मैं वहां तंबू लगा करके रुका। इन द हाई मिडो, यानी कि बहुत ऊंची स्थान पर जहां मिडो यानी कि घास के बड़े मैदान होते हैं, by the side of the warm lake, जो कि वार्म लेक के बिल्कुल पास में था। यानी कि एक जगह जब मुझे ये अवसर मिल गया कि मैं अपने डर पर जीत हासिल कर पाया, तो मैंने दूसरे एडवेंचरस काम जो है, पर्वतारोहियों वाले जो काम होते हैं, जो पहाड़ों की ऐसी चोटियों पर जाकर के ठहरते हैं, रहते हैं, जहां पर सामान्य मनुष्य नहीं जाता या एडवेंचर्स लोग ही वहां पर जाना पसंद करते हैं, मैंने दूसरे एडवेंचर वाले काम करना शुरू कर दिया। The next morning I stripped Dived into the lake, अगले दिन सुबह मैंने अपने कपड़े उतारे और जाकर के लेक में कूद गया। And swam across to the other shore, और दूसरे किनारे तक तैरकर पहुंचा। एंड बैक, और वापस आया। Just as Doug Corcoran used to do. ये है मिस्टर डॉग कॉर्पोरन है जो एक महान तैराक माने जाते हैं, जैसा कि वो किया करते थे। आई शाउटेड विथ जॉय, और मैं बहुत खुशी के साथ मैंने वहां चिल्ला करके चिल्लाना शुरू कर दिया। And Gilbert Peak return the echo, और गिलबर्ट पीक जो है वहां से मेरी आवाज गूंज करके वापस मुझे सुनाई देने लगी। I had conquered my fear of water, मैं अपने पानी के डर को जीत चुका था। अब मुझे पानी का किसी भी तरह का कोई डर बाकी नहीं रहा था। The experience had a deep meaning for me, और ये सारा जो अनुभव था पानी के डर की शुरुआत से लेकर के उस डर पर विजय प्राप्त करने का, उस डर को जीतने का, ये पूरा का पूरा जो एक्सपीरियंस था उसने मुझ पर एक बहुत गहरा प्रभाव छोड़ा था। As only those who have known stark terror and conquered it can appreciate, यानी कि केवल उनको अप्रिशिएट किया जा सकता है, उन्हें शाबाशी दी जा सकती है जिनके जीवन में उन्होंने किसी ना किसी प्रकार के ऐसे भयानक डर को जाना है, उसका सामना किया है और उस पर विजय हासिल की है। In death there is peace, मौत में कोई तकलीफ नहीं होती, मौत में शांति है, उसमें कोई परेशानी नहीं है। There is terror only in the fear of death, केवल मृत्यु का डर जो है, केवल उसी में हम लोगों को क्या लगता है, डर लगता है। जैसे कि रूजवेल्ट जानते थे, रूजवेल्ट ये है, न्यू when he said, जब उन्होंने कहा था, all we have to fear is fear itself, हमें किससे डरना चाहिए, केवल डर से डरना चाहिए। डर से ही डर होता है। मुझे अंधेरे से डर लगता है, केवल इस बात का भय है कि मुझे अंधेरे से डर लगता है। आप अंधेरे में जाओगे तो कोई राक्षस आपको खा नहीं जाएगा, वहां कुछ नहीं है, कोई नहीं है। ये कमरा भी जैसा है, अगर इसमें मैं पूरा अंधेरा कर दूं तो ये कमरा तो वैसा ही रहेगा ना, इस कमरे में थोड़ी कुछ बदल जाएगा। तो अंधकार में बदलने वाला तो कुछ नहीं है, लेकिन मुझे अंधेरे से डर लगता है, इस बात से डरना चाहिए। यानी कि डर का ही डर होता है, वास्तविक वस्तु का तो कोई डर नहीं होता। Because I had experienced both, क्योंकि मैंने दोनों को महसूस किया है, द सेंसेशन ऑफ डाइंग, यानी कि मृत्यु का सेंसेशन या अनुभव कैसा होता है, and the terror that fear of it can produce, और मृत्यु का जो डर है वो किस किस तरीके से हमें और ज्यादा भयभीत कर सकता है। The will to live somehow grew in intensity, यानी कि जो इच्छा शक्ति है जीवित रहने की, वो किसी ना किसी प्रकार से बहुत ही प्रबलता से, बहुत ही प्रवीणता से हमारे अंदर बढ़ती जाती है। जब तक हम एक सामान्य जीवन जी रहे हैं तब तक हमारे लिए उस जीवन का उतना अधिक महत्व नहीं है, क्योंकि जी तो रही है ना, तो मौत वौत का कोई चक्कर है नहीं अभी तो, ना ऐसा कोई डर है। लेकिन यहाँ पे ये क्या कह रहा है कि जब हम मृत्यु के भय वाली स्थिति में पहुँचते हैं तो जीवन जीने की इच्छा शक्ति जो है वो बढ़ जाती है और उसके लिए हम लोग प्रयास करना शुरू करते हैं। जैसे कि मैं नीचे तक पहुंचूँगा, मेरे पैर टच करेंगे, मैं स्प्रिंग की तरह ऊपर उछलूँगा और उछल करके जो सरफेस है, जो सतह है पानी की, वहाँ आ जाऊँगा, हाथ पैर मारूँगा। और ये सब क्यों हो रहा है, वो ऐसा क्यों सोच रहा है? जैसा उसने तीसरी बार में सोचा कि हाँ ठीक है बस मर गए, खत्म काम। पहली बार में क्यों नहीं सोचा? The will power to be alive, कि आपकी इच्छा शक्ति है अपने आप को जीवित रखने की। आपकी इच्छा है ना, आपका मन है ना जिंदा रहने का, तो कोशिश करोगे ना। वो कोशिश आप क्यों कर रहे हो? उसी इच्छा शक्ति की वजह से कर रहे हो। At last I felt released, और अंत में मैंने बहुत ही हल्का महसूस किया, रिलीज्ड महसूस किया। Free to walk the trails, और पगडंडियों पर चलने के लिए मैंने अपने आप को स्वतंत्र महसूस किया, कोई डर ही नहीं है। एंड क्लाइंब द पीक्स, बड़ी बड़ी ऊँची ऊँची चोटियों पर चढ़ना। And to brush aside fear, और किस तरीके से अपने डर को साइड में किया जा सकता है, उसकी उपेक्षा करके उसे समाप्त किया जा सकता है। So guys, this is our chapter. I hope आप लोगों को इससे अच्छा मैसेज भी मिला होगा कि जीवन में डर का होना कोई बुरी बात नहीं है। हर इंसान को कभी ना कभी किसी ना किसी चीज़ से डर लगता है। और मेरा जो बचपन का डर था, मेरे मैक्सिमम एग्जाम्पल में आपको समझ में आ ही गया होगा, अंधेरा। <laughs> मेरे बचपन का जो डर था वो अंधेरे से था। अंधेरे से मुझे बहुत डर लगता था। और एक ट्रिपल स्टोरी मकान था, तो एक बार मैंने अपने आप को, शायद मैं I must be in seventh और एट्थ स्टैंडर्ड, सातवीं या आठवीं क्लास में मैं था, और वहाँ मैंने अपने आप को चैलेंज किया कि गर्मियों के टाइम में जब छत पे सोया जाता है तो वहाँ मैंने एक चैलेंज उठाया कि मैं अकेला ही आज छत पे सोऊंगा। वो मकान थोड़ा पुराना सा था, जीर्ण शीर्ण सा था, तो उसकी छत वैसे ही बहुत ज़्यादा डरावनी थी, टूटी हुई दीवारें और चूने की दीवारें और उस टाइप का घर था थोड़ा सा, तो वो घर वैसे भी डरावना ही लगता था उसकी छत। लेकिन रात के समय में अंधेरे में अगर आप वहाँ जा कर के आप कुछ देखें या महसूस करें तो उसका डर बहुत शानदार होता था, मतलब <laughs> आत्मा कांप जाती थी, इस टाइप का डर लगता था। तो मैंने वहाँ एक रात सोने का चैलेंज लिया। हालांकि ये बात अलग है कि साढ़े तीन चार बजे तक तो मैं सो ही नहीं पाया, डर के मारे ही। हवा भी चल रही है या कुछ ज़रा सी आवाज़ भी हो रही है तो कौन आया कौन आया चल रहा है दिल में। एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, एक हफ्ता, जब मैं लगातार वहाँ सोने लगा तो परिस्थिति कुछ ऐसी हो गई कि फिर मुझे वहाँ सोने की आदत पड़ गई। अभी भी अगर मुझे अगर उस घर में कहीं सोने के लिए सबसे अच्छी जगह लगती है तो वही छत लगती है जो अभी भी उसी जीर्ण शीर्ण अवस्था में है। लेकिन वहाँ जा कर के अगर मुझे अभी इस मौसम में भी अगर अकेले सोना हो गर्मियों के मौसम में, तो डेफिनेटली वहाँ मैं अकेला सो सकता हूँ। अब मुझे उससे किसी चीज़ का डर नहीं है। तो आप लोग भी शेयर कर सकते हैं अपनी स्टोरी, अगर आपको किसी चीज़ से डर लगता है, किस चीज़ से डर लगता है और आप कैसे उससे ओवरकम हुए हैं, कैसे आपने अपने डर को जीता है। कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपनी स्टोरी शेयर कीजिए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। Thank you very much, take care of yourself, I will see you soon, bye bye.